हेलो, जय हिंद। कैसे हैं आप सब लोग? इस सेशन में हम सॉल्व करेंगे मैथ्स का प्रैक्टिस सेट 19। इसका पहला क्वेश्चन है, if a man bought 20 mangoes for 89 rupees then for how much rupee will buy 36 mangoes. ये कह रहा है कि अगर कोई व्यक्ति 20 आम जो है उननब्बे रुपये में ख़रीदता है तो वह 36 आम कितने रुपए में खरीदेगा। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा 20 मैंगो की वैल्यू, 20 मैंगो, 20 मैंगो की वैल्यू है, कॉस्ट कितनी है 89 रुपीज़, ठीक है। एक मैंगो की कॉस्ट मैं यहाँ से निकालूंगा तो एक मैंगो की कॉस्ट होगी 89 बाई ट्वेंटी रुपीज़, ठीक है। अब इसने पूछा है छत्तीस मैंगो की कॉस्ट कितनी होगी, तो यहाँ पे आएगा 36 मैंगो, 36 मैंगो की कॉस्ट होगी 89 by twenty into thirty six. Two से कटेगा ये 10 बार, 2 से कटेगा ये 18 बार, तो अट्ठारह नमा होता है एक सौ बासठ, हासिल सोलह, अट्ठारह अट्ठा एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस और सोलह कितना होगा एक सौ साठ, और अपॉन में आपका कितना है 10। मैंने आपको बताया है अगर नीचे जो है 10 या 100 या 1000 हो तो यहाँ पे कितने ज़ीरो हैं एक, एक के पीछे कितने ज़ीरो हैं एक, तो यहाँ पे जो है इसको हटाते ही क्या होगा 160, एक अंक से पहले क्या आएगा दशमलव यानी पॉइंट इसमें आ जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, ये फॉर्मूले मैंने आपको बताए थे, तीन फॉर्मूले। चलिए पहले फॉर्मूले आप लिख लीजिए। Sine square theta, sine square theta plus cos square theta बराबर होता है 1। उसके बाद है 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा बराबर होता है सेक स्क्वायर थीटा। उसके बाद है 1 प्लस कॉट स्क्वायर थीटा बराबर होता है cosec square, cosec square theta. तो ये तीन फॉर्मूले आपको याद रखने हैं। अब देखिए इस वाले फॉर्मूले को यूज़ करके हम इसका आंसर निकालेंगे, ठीक है। हमें क्या ची-, हमें क्या पूछा है, 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू हमें पूछी है, तो इसको मैं यहाँ लेके जाऊँगा तो ये है sine square theta, sine square theta plus में है कॉस स्क्वायर थीटा बराबर 1। तो इसको मैं अगर यहाँ लेके जाता हूँ तो यहाँ बचेगा कॉस स्क्वायर थीटा बराबर 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा बराबर क्या होता है cos square theta, option number D. अगला क्वेश्चन है, What is the percentage of marks obtained by a student in an exam if he scored 60 out of 75 marks? इसमें बोला गया है कि एक छात्र को जो है साठ अंक प्राप्त होते हैं किसमें से, 75 मार्क्स में से, ठीक है। तो इस, इसका हमें अगर परसेंट निकालना है तो टोटल जितने मार्क्स उसको प्राप्त हुए हैं उनको लिखेंगे ऊपर और टोटल जिसमें से प्राप्त हुए हैं उनको लिखेंगे नीचे। तो 75 में से 60 मिले, इंटू में कर देंगे 100, 25 से कटेगा ये चार बार, पच्चीस चौको सौ, और पच्चीस से कटेगा ये तीन बार, पच्चीस तीन पिचहत्तर, तीन से साठ कटेगा बीस बार, तो इसका आंसर आ जाएगा बीस गुणा चार यानी अस्सी प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, if the area of a circle is 154 centimetre square then what will be the circumference of the circle. आपको जो है एक सर्कल का एरिया यहाँ पे गिवन है, आपको पूछा है सरकमफेरेंस, और सरकमफेरेंस निकालने के लिए हमें आवश्यकता होती है रेडियस की, ठीक है। तो सर्कल की रेडियस में मान लेता हूँ आर, तो यहाँ पे आपको एरिया गिवन है, area of circle is equal to होता है, सॉरी एरिया ऑफ सर्कल आपको गिवन है 154, और एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है pi r square is equal to है 154। पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात इंटू आर स्क्वायर बराबर एक सौ चौवन। तो आर स्क्वायर बराबर होगा, इसको मैं अगर यहाँ लेके जाऊँगा तो ये इन्वर्स हो जाएगा यानी उल्टा हो जाएगा, ठीक है। तो एक सौ चौवन गुणा में आएगा आपका सात और अपॉन में जाएगा बाईस, बाईस से ये कटेगा सात बार, तो आर स्क्वायर बराबर आपका आ गया सात गुणा सात। तो आर की वैल्यू यहाँ से आएगी अंडर रूट सात गुणा सात, और जब भी अंडर रूट यहाँ पे दिया होता है या हमें किसी नंबर का स्क्वायर रूट निकालना होता है तो हम क्या करते हैं, इनके पेयर बनाते हैं, ठीक है। इसके फैक्टर निकालते हैं और उसके बाद उनके पेयर बनाते हैं। तो यहाँ पे इनका एक पेयर बन रहा है, इसका मतलब एक यहाँ से सात हम क्या ले लेंगे, बाहर ले लेंगे। तो आर की वैल्यू कितनी आ गई, सात। अब इसने पूछा है सरकमफेरेंस, तो सर्कल का सरकमफेरेंस क्या होता है, टू पाई आर. तो टू इंटू पाई की वैल्यू कितनी है, बाईस बटे सात, और आर की वैल्यू कितनी आई हमारी, सात, सात से सात कट गया, बाईस दूना चौवालीस। तो इसका जो सरकमफेरेंस आएगा वो कितना आएगा, फोर्टी फोर सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन है, if the length and breadth of a rectangle are eight centimetre and four centimetre respectively then area of the rectangle. काफ़ी आसान क्वेश्चन पूछा हुआ है, इसको आप बिना पेन लगाए भी सॉल्व कर सकते हैं। ये लेंथ है, ये ब्रेथ है, और इसका जो एरिया होता है वो क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ। तो आठ चौको बत्तीस, ऑप्शन नंबर ए।
अगला क्वेश्चन है, इसका आपको एलसीएम यहाँ पे इनका निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले 64 के यहाँ पे फैक्टर कीजिए, दो से कटेगा दो तीन छः, दो दूना चार, दो एकम दो, यहाँ एक और दो बारह, दो छक्का बारह, फिर दो से दो अट्ठा सोलह, फिर दो से दो चौको आठ, फिर दो से दो चौको आठ, फिर दो से दो दूना चार, फिर दो एकम दो। उसके बाद है नाइन्टी सिक्स, दो से कटेगा नौ चार बार, यहाँ बचेगा एक और छः यानी सोलह, दो अट्ठा सोलह, फिर दो से दो दूना चार, दो चौको आठ, फिर दो से दो एकम दो, दो दूना चार, फिर दो से दो छक्का बारह, फिर दो से दो तीन छः, फिर ये दो से नहीं कटेगा, तीन एकम तीन। उसके बाद है सेवेंटी टू, तो सेवेंटी टू के फैक्टर होंगे, दो से कटेगा तीन बार, दो से कटेगा यहाँ पे एक और दो यानी बारह, दो छक्का बारह, फिर दो से दो एकम दो, यहाँ पे एक और छः यानी सोलह, दो अट्ठा सोलह, फिर दो से कटेगा नौ बार, फिर ये दो से नहीं कटेगा, तीन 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 नौ, फिर तीन एकम तीन। उसके बाद आपके पास है फोर्टी एट, फोर्टी एट यहाँ से यहाँ तक है, देखो यहाँ से नीचे, ठीक है, यहाँ से, तो इसके फैक्टर यहीं से मैं लिखता हूँ, दो दूनी चार, दो चौको आठ, दो एकम दो, दो दूनी चार, फिर दो से दो छक्का बारह, फिर दो से दो तीन छः, फिर तीन से तीन एकम तीन। तो यहाँ पे सबके फैक्टर आप लिखते हैं, यहाँ पे आएगा सिक्सटी फोर बराबर आएगा दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौंसठ। उसके बाद है नाइन्टी सिक्स बराबर होगा दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस तिया छियानबे। उसके बाद है सेवेंटी टू, तो सेवेंटी टू बराबर होगा दो दूनी चार दूनी आठ तिया चौबीस तिया बहत्तर। फिर होगा अड़तालीस के फैक्टर क्या हैं, ये वाले, ये वाले फैक्टर होते हैं, ठीक है। फोर्टी एट बराबर होगा दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह तिया अड़तालीस। अब यहाँ से क्या करेंगे, जो कॉमन फैक्टर हैं उनको हम क्या करेंगे, उनके पेयर हम बना लेंगे, ठीक है। जैसे ये दो सब में कॉमन है, उसके बाद ये वाला दो सब में कॉमन है, फिर उसके बाद ये वाला दो भी क्या है सब में कॉमन है, ठीक है। उसके बाद ये वाला जो तीन है ये तीन में कॉमन है, और ये वाला जो दो है ये यहाँ से यहाँ तक ये तीन में कॉमन है, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, और ये वाला दो केवल दो में ही कॉमन है। तो एलसीएम में हम क्या करते हैं, जो दो में या तीन में भी कॉमन हो उनको भी हम साथ में ले लेते हैं। तो एलसीएम बराबर होगा, पहले तो ये दो गुणा ये वाला दो गुणा, इनको एक एक बार लिखेंगे, गुणा दो, फिर ये वाला तीन गुणा तीन गुणा ये वाला दो गुणा फिर ये वाला कॉमन जो दो है ये वाला, ठीक है, दो गुणा फिर ये जो दो बच गया है और जो तीन यहाँ पे बच गया है, तो कितना आ गया, दो दूनी चार दूनी आठ तिया चौबीस दूनी अड़तालीस दूनी छियानवे दूनी एक सौ छियानवे दूनी कितना होगा, एक सौ बयानवे गुणा तीन, तो तीन दूना छः, तीन नमा तीन नमा सत्ताईस, तीन एकम तीन और दो पाँच, तो पाँच सौ छिहत्तर इसका एलसीएम आ जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, If the radius of a circle is 42 centimetre, what will be the circumference of the circle. तो ये सर्कल वाले काफ़ी सारे क्वेश्चंस आ गए हैं। आप इनको अगर लगातार देखेंगे तो एक टाइम ऐसा आएगा जब आप इनको बहुत जल्दी से जल्दी से इनको सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे रेडियस आर बराबर 42 सेंटीमीटर गिवन है और हमें पूछा है सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल। तो circumference of circle is equal to होता है टू पाई आर. तो टू इंटू पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात और आर की वैल्यू कितनी दे रखी है फोर्टी टू, सात से कटेगा ये छः बार, तो छः गुना बारह और बारह से अगर मैं बाईस को गुणा करूँगा तो बारह गुणा बाईस गुणा बारह, बारह दूना चौबीस, बारह दूना चौबीस और दो छब्बीस सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, if seventy percent of a number is two twenty then what is the number. Let the number be, let the number be x, ठीक है। If the seventy percent of a number, इस नंबर का सेवेंटी परसेंट, ठीक है, तो x का seventy percent is equal to कितना है, टू टेन है, ठीक है। तो x into seventy percent का मतलब अपॉन में हंड्रेड is equal to होगा टू टेन। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, दो सौ दस, गुणा में जाएगा आपका सौ और बट्टे में आपका आएगा सात, इसको यहाँ लेके जाएंगे, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो कट गया, सात से कट गया ये तीन यानी तीस बार, तो तीस गुणा दस कितना होगा तीन सौ। तो ये नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, what is the square root of इतना, इसका हमें स्क्वायर रूट निकालना है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन का। तो इसको हम ऑप्शन से लेके चलेंगे। यहाँ पे देखिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन का अगर मैं स्क्वायर करता हूँ तो ये क्या होगा, zero point one into zero point one, तो एक गुणा एक कितना होता है एक, लेकिन पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं एक और दो, तो यहाँ पे भी एक और यहाँ पे मैं जीरो रखूँगा और यहाँ पे लगाऊंगा पॉइंट। तो इसके बाद कितने डिजिट हो गए, दो पॉइंट के बाद, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, how many times one by five be added to one by five so that the sum becomes eight. ये कह रहा है कि एक बटे पाँच में एक बटे पाँच को कितनी बार जोड़ा जाए कि सम कितना आ जाए, आठ आ जाए।
तो चलिए जैसा इसने क्वेश्चन में कहा है वैसा हम लिखते चलते हैं, ठीक है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। मान लीजिए एक्स बार ये जोड़ता है, कितनी बार जोड़ता है, एक्स बार। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एक बटे पाँच में प्लस एक बटे पाँच को कितनी बार जोड़ा है, एक्स बार। इसका मतलब एक्स बार का मतलब मल्टीप्लाई बराबर हो, बराबर कितना आना चाहिए आंसर, एट, ठीक है। तो एक बटे पाँच में एक बटे पाँच को कितनी बार जोड़ा है, एक्स बार ऐड किया है। तो अब यहाँ पे अगर मैं आगे इसको सॉल्व करूँगा तो ये होगा एक बटे पाँच plus x into one means x upon five बराबर होगा एट। इन दोनों का एलसीएम आएगा फाइव, ऊपर आएगा एक, यहाँ पे आएगा एक्स बराबर आठ। ये फाइव अगर मैं यहाँ लेके जाऊँ तो यहाँ पे बचेगा वन प्लस एक्स बराबर एट इंटू फाइव, ठीक है। यहाँ पे डिवाइड में था, यहाँ जाएगा मल्टीप्लाई में। तो वन प्लस एक्स बराबर कितना हो गया, आठ पंजे चालीस, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी चालीस। ये एक यहाँ पे प्लस का है, यहाँ जाएगा तो माइनस का, बराबर कितना होगा चालीस में से एक गया उनचालीस, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, ये काफ़ी आसान क्वेश्चन है, पहले भी मैंने आपको कई बार बताया है, ठीक है। जब भी आपके पास ए की पावर एम की होल पावर एन हो तो इसको हम लिखते हैं ए की पावर एम इंटू एन। तो यहाँ पे आपके पास गिवन है सोलह की पावर तीन की होल पावर कितनी दे रखी है टू, तो इसको हम लिखेंगे सोलह की पावर तीन इंटू दो। तो सोलह की पावर कितनी हो जाएगी, सोलह तीन दूना छः, सोलह की पावर कितनी होगी छः, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, इसके लिए मैंने आपको बताया था अगर आपको स्क्वायर्स याद होंगे तो इसको आप इजीली सॉल्व कर पाओगे। ये होता है पंद्रह का स्क्वायर, ये होता है आपका सत्रह का स्क्वायर, और इनको अगर हम रूट करेंगे तो यहाँ पे आएगा पंद्रह, अपॉन में आएगा सत्रह, option number sorry option number C. अगला क्वेश्चन है, what is the radius of a circle whose circumference is 540 centimetre. आपको यहाँ पे सरकमफेरेंस दे रखी है, circumference of a circle is equal to है 540 सेंटीमीटर, और सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल क्या होती है टू पाई आर, बराबर आपको गिवन है 540। यहाँ पे रेडियस हमने ले ली है आर, मान लीजिए रेडियस क्या है आर है, तो टू इंटू पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात इंटू are बराबर है पाँच सौ चालीस के, तो आर बराबर क्या हो जाएगा पाँच सौ चालीस बट्टे में जाएगा दो गुणा बाईस और मल्टीप्लाई में आएगा सात, ठीक है। ये जो नीचे वाला होता है ये ऊपर जाता है और ऊपर वाला नीचे आ जाता है। दो से कटेगा ये सत्ताईस बार, और यहाँ पे दो से कटेगा एक बार, दो से ग्यारह बार, और दो से ये कटेगा दो एकम दो, दो तीन छः, दो पंजे दस। तो ऊपर आपके पास आ जाएगा आर की वैल्यू आपके पास होगी आर बराबर होगा एक सौ पैंतीस गुणा सात बटे ग्यारह, तो सात पंजे, यहाँ पे मैं इसको गुणा करता हूँ, ठीक है, एक सौ पैंतीस गुणा सात, तो ये होगा सात पंजे पैंतीस, सात तिया इक्कीस और तीन चौबीस, सात एकम सात और दो नौ, तो ऊपर तो आएगा नौ सौ पैंतालीस और नीचे आपका आएगा ग्यारह, तो आर बराबर होगा नौ सौ पैंतालीस बटे ग्यारह। अब ग्यारह से इसको अगर डिवाइड करता हूँ तो ये होगा नौ सौ पैंतालीस बटे ग्यारह, ग्यारह अट्ठा अट्ठासी, यहाँ बचेगा छः, यहाँ बचेगा पाँच, उसके बाद ग्यारह पंजे पचपन, यहाँ बचेगा ज़ीरो, यहाँ बचेगा एक। अब इसमें डिवाइड तो होगा नहीं तो यहाँ लगेगा पॉइंट और यहाँ आएगा ज़ीरो, और ग्यारह नमा निन्यानवे, यहाँ बचेगा एक। अगर मैं यहाँ पे ज़ीरो उतारता हूँ इस पॉइंट की वजह से तो फिर भी इसमें डिवाइड नहीं होगा, यहाँ लगेगा ज़ीरो। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, which of the following is an obtuse angle, इनमें से कौन सा एक ऑब्ट्यूज एंगल है? तो ऑब्ट्यूज एंगल क्या होता है? ऑब्ट्यूज एंगल होता है जिसकी वैल्यू क्या होती है 180 डिग्री और 90 डिग्री के बीच में होती है, जिसकी वैल्यू क्या होती है 180 डिग्री और 90 डिग्री के बीच में होती है। इसको हम लिखते हैं 180 डिग्री से छोटा, 180 डिग्री से छोटा, 180 डिग्री से छोटा और 180 सॉरी 90 डिग्री से बड़ा, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी एंगल आएगा वो होता है ऑब्ट्यूज एंगल। तो यहाँ पे 180 से छोटा कौन सा है, 170, तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है, if a rectangle is cut in half then two squares are formed from it. एक रेक्टेंगल है, अगर उसको बीचों बीच से काट दिया जाता है तो दो स्क्वायर क्या होते हैं, फॉर्म होते हैं, ठीक है, दो स्क्वायर उसके बन जाते हैं। If the perimeter of each square is 36 metre, अगर प्रत्येक स्क्वायर का जो पेरीमीटर है वो कितना है, 30 सेंटीमीटर है, 36 सेंटीमीटर है, then what is the perimeter of rectangle. तो इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। एक आपके पास रेक्टेंगल है, अब ये क्या करता है, इसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर दे बीचों बीच से, ठीक है, यहाँ से इसने काट दिया। अब यहाँ पे क्या बनते हैं, इसके टू स्क्वायर्स इसके फॉर्म हो जाते हैं, एक स्क्वायर ये बन जाता है और एक स्क्वायर ये बन जाता है। मान लीजिए इसकी साइड ए है, इसकी भी ए, तो दो स्क्वायर क्या है, दोनों स्क्वायर क्या है, इक्वल है। यहाँ पे भी ए, यहाँ पे भी ए, यहाँ पे भी ए, तो इन सब की साइड्स क्या है, ए है। और यहाँ पे आपको गिवन है if the perimeter of each square, अगर प्रत्येक स्क्वायर का पेरीमीटर क्या है, 36 है, इसका मतलब एक स्क्वायर का पेरीमीटर कितना दे रखा है, 36 दे रखा है। पेरीमीटर, पेरीमीटर को मैं पी से डिनोट कर रहा हूँ, perimeter of square is equal to कितना गिवन है? छत्तीस सेंटीमीटर। और पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर क्या होता है? फोर इंटू साइड, साइड क्या है यहाँ पे? ए, फोर इंटू ए बराबर थर्टी सिक्स। तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी? थर्टी सिक्स अपॉन फोर, चार से कटेगा ये नौ बार, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई? नौ। तो यहाँ पे भी कितना आएगा? नौ, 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 और यहाँ पे भी कितना आएगा? नौ। तो ए की वैल्यू यहाँ से नाइन आ गई है, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है? नौ, और यहाँ से यहाँ की दूरी भी कितनी है? नौ, यहाँ से यहाँ तक की दूरी भी कितनी है? नौ, और यहाँ से यहाँ तक की कितनी है? नौ। अगर मैं इस पूरे को मिला दूँ तो ये टोटल दूरी कितनी होगी? नौ और नौ अट्ठारह। इसका मतलब क्या है, रेक्टेंगल की जो लेंथ होगी, लेंथ बराबर कितनी होगी? एटीन सेंटीमीटर, और ब्रेथ तो क्या कितनी आई है? नाइन सेंटीमीटर। तो इसका पेरीमीटर क्या होता है? Perimeter of rectangle, perimeter of rectangle is equal to होता है दो गुणा length plus breadth, two into length plus breadth. Length कितनी आई है? अट्ठारह, ब्रेथ कितनी है? नाइन प्लस प्लस नाइन। अब आगे इसको अगर मैं सॉल्व करूं तो दो गुणा कोष्टक के अंदर कितना आएगा? अट्ठारह और नौ सत्ताईस, और जैसे ही हम ब्रैकेट हटाएंगे तो यहाँ पे आएगा मल्टीप्लाई, तो सत्ताईस गुणा दो कितना होगा? चौवन सेंटीमीटर। तो इस रेक्टेंगल का जो पेरीमीटर आएगा वो कितना आएगा? 54 सेंटीमीटर। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, ठीक है। चलिए साइनिंग आउट।